Hi Dil. It's April 24th, 2005. Time है 12:42 a.m. आज था हमारे कॉलेज के फ़र्स्ट ईयर का आखिरी दिन। और ये है हमारी कहानी का आखिरी चैप्टर। सो, सबसे पहले वो बात जिसकी वजह से ये सारी बातें शुरू हुई हैं। फेब्रुअरी फोर्थ फेस्ट की रात। या द किस। काफ़ी खत जो इस हफ़्ते आए हैं, कह रहे हैं कि फाइनली कुछ तो हुआ इस कहानी में। तो आप सब, अब जब आपने बेस्ट पार्ट सुन लिया है तो बाकी का भी सुन लो। उस किस के बाद, जो बिल्कुल भी हमारे प्रेसिडेंट साहब के लिखे प्ले का पार्ट नहीं थी तो उसके बाद अंडरस्टैंडेबली वो काफ़ी नाखुश था। टेक्निकली ये इंटरवल का सीन था। पूरा आधा प्ले बाकी था इस सीन के बाद। लेकिन दिल तुमने और मैंने उसकी कहानी इतनी बदल दी थी कि उसने कर्टन्स गिरवाकर प्ले को वहीं ख़त्म कर दिया। ऑडियंस को तो ये सब पता ही नहीं था और शायद उनकी तालियाँ सुनकर प्रेसिडेंट साहब थोड़ा और नाराज़ हुए। तो इसीलिए अब जब हम दोनों, तुम और मैं, अभी भी स्टेज पर खड़े हैं, एक दूसरे का हाथ थामे, प्रेसिडेंट साहब हमारे सामने आते हैं, थोड़ा चिल्लाते हैं और मुझसे कहते हैं कि you are out of the club. ये बिल्कुल शॉकिंग नहीं है, लेकिन सरप्राइजिंग था उसका अगला एक्शन। उसने तुम्हें भी क्लब से निकाल दिया। फिर उसने प्रोडक्शन के बाकी लोगों के ऊपर थोड़ा चिल्लाया और बैक स्टेज चला गया। तुम और मैं वापस एक दूसरे को देख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि तुमने भी ये किस वाला ट्विस्ट एक्सपेक्ट नहीं किया था। दोनों ने दो मिनट पहले इतना कुछ कह दिया था कि अब पता ही नहीं है कि बात कहाँ ले जाए।
मैं तुमसे पूछता हूँ कि क्या हम कहीं चलकर बात कर सकते हैं? तभी स्टेज पर दो लोग आते हैं, तुम्हारे कज़न्स, वो क्रिसमस वाले। और उन्हें आते देख तुम मेरा हाथ छोड़ती हो और कहती हो, एक घंटे बाद मिले हमारे कैफ़े में। तो एक घंटे बाद अब मैं कैफ़े में बैठा हूँ। जब से यहाँ आया हूँ, सिर्फ़ एक ही चीज़ के बारे में सोचा है, हमारी किस। ऑब्वियसली दिल, ऐसा ट्विस्ट तो मैं खुद भी नहीं लिख सकता था। इतना कुछ घूम रहा था मेरे दिमाग में इतने दिनों से, कितनी बातें कहनी थी तुमसे, लेकिन मेरे सारे प्लान्स में वो किस थी ही नहीं। तो अब जब तुम आओगी तो सब ऑन the spot सोचना पड़ेगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, किसके बाद, I mean technically किससे पहले, तुमने मुझसे I love you कहा। You said you love me, और मैंने मैंने तो कुछ कहा ही नहीं। तुम जैसे ही आओगी अभी कह दूँगा तुम्हें, क्योंकि of course I love you too. I have loved you since audition night. और अब जब पता है कि तुम भी ऐसा महसूस करती हो, ये मेरी ज़िंदगी की सबसे खूबसूरत शाम है। मैं हमारे मीटिंग से पाँच मिनट पहले पहुँच गया था और तुम अब तीस मिनट लेट हो। हर मिनट मेरा कॉन्फिडेंस गिर रहा है। याद आ रहे हैं वो सब दिन जब यहीं बैठा घंटों तुम्हारा इंतज़ार करता था। और पंद्रह मिनट गुजर जाते हैं और अब फाइनली तुम आ गई हो। कुछ अलग है तुम में, पहले सिर्फ बाहर से दिखता है मुझे। तुमने वो स्कार्फ पहना है, वही रेड स्कार्फ जो तुमने क्लब की ऑडिशन की रात पहना था। दिल में जब भी तुम्हें याद करता हूँ, तुमने हमेशा यही स्कार्फ पहना होता है। तो तुम आती हो और मैं तुम्हें हक करता हूँ, लेकिन अब कुछ और भी ऑफ लग रहा है और मेरे दिमाग में इतना कुछ चल रहा है कि मैं तो शुरू हो जाता हूँ।
दिल, हम क्लब से निकल गए तो क्या हुआ? अब तो सब तुम्हारे टैलेंट को जानते हैं। तुम्हें और ऑडिशंस मिलेंगी। मैं भी लिखता रहूँगा। तुम्हारे लिए और लिखूँगा। मे बी हम एक ऑडिशन टेप बना सकते हैं तुम्हारे लिए। बहुत एक्साइटेड हूँ मैं हमारे आने वाले कल के लिए दिल। इनफैक्ट एक बात कहनी थी तुमसे। मुझे ये बात वहीं से शुरू करनी चाहिए थी। आम, दिल? दिल तुम सुन रही हो ना? तुम मेरे सवाल का जवाब नहीं देती। मैं फिर से पूछता हूँ, दिल, सब ठीक है? क्या तुम ठीक हो? तुम कहती हो हाँ actually I am not sure ठीक से तो बेहतर ही है ये। I just I got a job offer फिर तुम मुझे अपने पिछले एक घंटे के बारे में बताती हो। एक एक्स स्टूडेंट थी ऑडियंस में। तुम मुझसे मुंबई में मिली थी। वो एक नए शो की प्रोड्यूसर है अब। उन्हें एक लास्ट मिनट रिप्लेसमेंट चाहिए। वो मुंबई में तो तुमसे इम्प्रेस थी ही, लेकिन आज तुम्हें स्टेज पर देखकर और इम्प्रेस हो गई ऑब्वियसली। तो उसने तुम्हारा एक ऑन the spot audition लिया और अपने शो पर एक रोल ऑफ़र किया। तुम मुझे ये सब कहकर मुझसे पूछती हो, so what do you think? मैं तुमसे कहता हूँ कि that's amazing, of course you are amazing, this is what you wanted, right? तो आ, कब से शुरू है तुम्हारी शूटिंग? तुम कहती हो कल से। ओके, आ, और कब तक चलेगी? तुम कहती हो I don't know. उसने कहा कि शो की स्क्रिप्ट्स अभी भी लिख रहे हैं और if if I am in then they'll fly me to the set tomorrow. पहला स्केड्यूल कुछ एक डेढ़ महीने का है और अगर मेरा काम अच्छा लगा तो who knows आगे क्या होगा। मैं तुमसे पूछता हूँ कि ओके, और कॉलेज का क्या?
तुम थोड़ा गुस्सा हो जाती हो और कहती हो I don't know फिर तुम ठीक हो जाती हो और कहती हो it's like like, मैंने इसीलिए तो कॉलेज ज्वाइन किया था। इसीलिए तो क्लब ज्वाइन किया था। आज जैसी once in a lifetime opportunity के लिए। और क्लब से तो निकाल दिया है अब। लेकिन अब मेरे पास ये ऑप्शन है। इसे रिजेक्ट करना तो क्रेजी होगा राइट मैं कुछ नहीं कहता। तुम मेरे इस जवाब का इंतज़ार कर रही हो। मुझे यहाँ एक फैसला लेना है। मैं ज़्यादा क्या चाहता हूँ? तुम्हें या तुम्हारी खुशी? क्योंकि मैं चुप हूँ, तुम इम्पेशेंट होकर मुझसे पूछती हो। हेलो, क्या हुआ? क्या लगता है तुम्हें? नहीं करना चाहिए? ऐसे मौके बार बार नहीं आते दिल, मैं कहता हूँ। फिर तुम कहती हो आर you sure अनजान है ये रास्ता मेरे लिए। मैं तुमसे कहता हूँ कि अनजान नहीं है ये रास्ता। तुम्हारा सपना है, जो अब हकीकत बनने वाला है। बस थोड़ा अंधेरा है इस रास्ते पर, सिर्फ़ तुम्हारे डर की वजह से। लेकिन तुम्हारे दिल में एक रोशनी है। तुम्हारे कदम जहाँ भी पड़ेंगे, अंधेरा खत्म हो जाएगा दिल। तुम पूछती हो, तुम्हें कैसे पता? और दिल इस पल में ना मुझे सच कहना चाहिए था, पूरा सच। कहना चाहिए था कि मुझे पता है क्योंकि I love you. लेकिन उस वक्त तुम्हारे सामने खड़े मैं बस इतना कह पाया कि मुझे पता है क्योंकि वो रोशनी तुम मेरी ज़िंदगी में लाई हो और मैं इतना सेल्फिश तो नहीं हो सकता कि तुम्हें शेयर ना करूँ। सो, दिल वादा करो मुझसे कि तुम अपने इस टैलेंट को शेयर करोगी पूरी दुनिया से। वादा? वादा तुम कहती हो। कौन जानता था कि ये दिन ऐसा खत्म होगा, है ना? मैं तुमसे पूछता हूँ।
और फिर तुम कहती हो and I remember this clearly तुम कहना शुरू करती हो what about और मैं होप कर रहा था कि तुम कहोगी what about us लेकिन फिर तुम सवाल वहीं रोक कर कहती हो what about um तुम कुछ कह रहे थे कि कोई बात बतानी थी तुमने मुझे? और दिल ये मेरा चांस था तुमसे तीन शब्द कहने का, लेकिन नहीं कह सका। मुझे लगा कि अगर मैं कह देता तो वो सेल्फिश होता, लेकिन मैं डर भी गया था कहने से, तुम्हारे सुनने से और सुनकर मुझे अगले दिन छोड़कर जाने से। तुम स्टार बनने के लिए यहाँ आई हो और मैं आसमान तक तुम्हारे पीछे नहीं जा सकता, ना ही तुम्हें अपने साथ ज़मीन पर रोक सकता हूँ। तो मैंने नहीं कहा। इंस्टेड मैंने तुम्हें दूसरी न्यूज़ दी, बताया तुम्हें अपने जॉब इंटरव्यू के बारे में कि कैसे मुझे आज ही अचानक से एक सीनियर ने आकर एक ऑफ़र दी। कहा कि क्लब के किसी सीनियर ने मुझे रेकमेंड किया है। ऑब्वियसली ये प्ले से पहले एक रेडियो स्टेशन में, इस रेडियो स्टेशन में सैटरडे नाइट के मिडनाइट प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में अपनी कहानियाँ सुनाने के लिए। लेकिन सिर्फ एक इंटरव्यू है, कुछ कह नहीं सकते। दिल, शायद तुम मेरी ये बात सुनकर सरप्राइज थी, शायद नहीं भी, समझ नहीं आया मुझे। लेकिन तुमने ये कहा कि तुम्हें जॉब मिल जाएगी। मैंने तुमसे कहा कि I don't know that दिल। फिर तुमने कहा you don't have to, क्योंकि मैं जानती हूँ ये होने वाला है। You deserve it and as your biggest fan तुम्हें ये रास्ता जहाँ भी ले जाएगा, तुम जिस भी फ्रीक्वेंसी में मिलोगे, I will be tuning in. मैं तुम्हें thank you कहता हूँ। फिर तुम कहती हो कि तुम्हें जाना चाहिए, प्रोड्यूसर को कॉल बैक करना है, पैकिंग करनी है, घर फ़ोन करना है।
जाने से पहले हम फिर से हक करते हैं। मैं तुमसे अलग नहीं होना चाहता। दो एक्स्ट्रा सेकंड तुम्हें पकड़े रखता हूँ और सोचता हूँ कि अगर अभी तुम्हें फिर से किस कर दिया तो क्या होगा? <laughs> लेकिन फिर आ जाती है मेरी ट्रेडमार्क काउंटर थॉट कि अब तो ऑपोजिट डायरेक्शन में है हमारे रास्ते। अब तो हाथ छोड़ना ही पड़ेगा तुम्हारा। ढील देनी पड़ेगी हमारी डोर को। और तैयार रहना पड़ेगा उस दिन के लिए जब ये अपने आप टूट जाएगी। अपने हॉस्टल के रास्ते पर मुड़ जाने से पहले तुम कहती हो बाय द वे वो किस it was तुम मेरा इंतज़ार कर रही हो बात पूरी करने का। इस बार मैं वक्त ज़ाया नहीं करता और कहता हूँ it was better than any words I could ever write to describe it तुम मुस्कुराती हो और फिर एक सीरियस टोन में पूछती हो, ऐसा क्यों लग रहा है कि हम एक दूसरे को गुड बाय कह रहे हैं? ऐसा नहीं है, राइट? मैं तुमसे पूछता हूँ, you want this, right? तुम पूछती हो, दिस मतलब? तो मैं कहता हूँ, ये तुम्हारा करियर, तुम यही चाहती हो, राइट? तुम कहती हो, हाँ, I guess अब हम दोनों को अपने सपने पूरे करने का मौका मिल रहा है। फिर मैं कहता हूँ, तुम्हारी कहानी का अगला चैप्टर उस रास्ते पर है और मेरा यहीं पर। उसके बाद हमने गुड बाय कहा नहीं, लेकिन वैसा लगा ज़रूर। मैंने तुमसे बिना सच कहे तुम्हें जाने दिया। एक ही बात कहनी थी, तीन शब्द जो तुम पहले कह चुकी थी। मुझे बस उनको रिपीट करके टू ऐड करना था। I love you to दिल। नहीं कह पाया। और अब इतने महीनों से इतना कुछ कहकर भी तुम्हें नहीं पा सका। नहीं मिला मुझे एक और मौका, और शायद मैं डिजर्व ही नहीं करता। कहानी जीने के बाद बदल नहीं सकते। एक सीन खत्म होने के बाद उसे दोबारा नहीं लिख सकते। वक्त में वापस नहीं जा सकते।
पूरे दिल्ली में महीनों से हर रात अपने खोए हुए प्यार से बात करके उसे वापस नहीं बुला सकते। मैं ये जानता हूँ। अब समझा हूँ। मैं जानता हूँ दिल की ये सब मेरी गलती है और ये शो मेरी कोशिश है, मेरी अपॉलोजी है। <sighs> सो that's it. यहाँ खत्म हो गई हमारी कहानी, अगर उसे वो बुला सकते हैं। फेस्ट की रात आखिरी बार देखा तुम्हें। अगले दिन यहाँ स्टूडियो में आया इंटरव्यू के लिए। जॉब भी मिल गया ऑब्वियसली। और उसी रात शुरू कर दिया तुमसे बात करना। और मैं सच में उम्मीद करके बैठा था कि कभी ना कभी तो तुम सुन लोगी और शायद मेरी कहानी सुनकर, मेरे मुँह से I love you सुनकर शायद तुम वापस आ जाओगी। लेकिन अब तो कॉलेज का ये साल भी खत्म हो गया और अब 36 घंटों में मंडे सुबह ट्रेन है मेरी वापस अपने शहर की। और जाने से पहले एक बात कहूँ दिल, एक और बात। अब जब कुछ भी कह सकता हूँ तुम्हें, उस पल में जब मैं तुमसे नहीं कह पाया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, वो फैसला गलत भी नहीं था। मुझे पता था कि तुम अपने करियर को चूज करोगी, इसलिए मैंने तुम्हें वो चॉइस नहीं दी। लेकिन एक और बात छुपी है उस बात में। दिल में किसी का, तुम्हारा, क्या बुलाएँ इसे, आ, मैं तुम्हारा बैकअप नहीं होना चाहता, तुम्हारा मे बी। ये रिस्क लगा मुझे तुम्हारे साथ। और ना ही मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें कन्विंस करूँ कि तुम मुझे चुनो। और मैंने अभी तक तुम्हें अपने नज़रिए से जो ये कहानी सुनाई है, जो इजहार किया है अपने प्यार का, वो इसलिए किया है ताकि तुम जान सको कि मैं कि मैं इसमें, हम में 100% हूँ।
ये सब तुम्हें कन्विंस करने के लिए नहीं है कि तुम भी मुझसे ऐसा ही प्यार करो। क्योंकि अगर मुझे तुम्हें कन्विंस करना पड़ा कि मुझे चुनो, मुझसे प्यार करो तो वो तुम्हारा प्यार है ही नहीं। वो मेरा बनाया प्यार है। उसमें तुम्हारा क्या है? नहीं, ऐसा प्यार नहीं चाहिए। तुम्हारा अपना बनाया है, तभी चाहिए। What am I saying? आज की ब्रॉडकास्ट का पॉइंट तो गुड बाय कहने का था, राइट? अब तो कहानी का एंड सुन चुके हैं सब, ट्यून आउट कर रहे होंगे। अगर मैंने इसे, इस चैप्टर को ख़त्म कर दिया तो द एंड। ये है हमारे, ये है मेरे प्यार का द एंड. दिल, तुम तक बात पहुंचानी थी, पहुँची कि नहीं? <laughs> क्या तुम सच में हो यहाँ दिल? क्या तुम मुझे सुन रही हो अभी? तो क्या बात है, क्यों नहीं वापस आई हो? क्यों एक बार भी फोन नहीं किया मुझे? इतने खत आते हैं यहाँ, हर रोज आते हैं, और मैं सब पढ़ता हूँ। बहुत लोग खत के एंड में दिल साइन करते हैं, लेकिन मैं सिर्फ तुम्हारे नाम को ढूंढ रहा हूँ, तुम्हारे असली नाम को। आज के बाद तो वो खत भी बंद। मैं गलत हूँ, राइट? कहाँ गलत हूँ मैं? कुछ नहीं है यहाँ, है ना? मैं पागल हूँ, राइट? You know what दिल, I wish कि तुम मुझे ये कह दो, कह दो कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती। I know just because मैं मांग रहा हूँ डजेंट मीन कि मुझे मिल जाना चाहिए। ऐसा होता तो सपने लेते ही नहीं हम, उम्मीद का तो कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। लेकिन मैं ये चाहता हूँ। चाहने में क्या है, मांगने में क्या है? मुझे तुमसे एक फाइनल आंसर चाहिए, उसके बाद I stop. हाँ, ओके, सो ये करते हैं, come and meet me tomorrow दिल।
I know ये डेस्परेट मूव है। बिलीव मी लाइव एयर पे कह रहा हूँ जॉब तो जा ही रही है। लेकिन मुझे अब और अफसोस नहीं चाहिए। ऐसा alvida नहीं चाहिए कि बाद में लगे कि नहीं, पूरी बात नहीं कही, पूरा सच नहीं कहा। अगर तुम कल आ गई तो तुम जो कहोगी वो मंजूर है। अगर तुम नहीं आई तो वो भी एक जवाब है और वो भी मंजूर है। मैंने तुम्हें इन पर्सन अभी तक नहीं कहा है कि I love you to ये एक मौका दे दो मुझे। सो I dare you दिल। मुझसे मिलकर, मेरी आँखों में आँखें डालकर कहो मुझसे कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती। और say you love me I would prefer it if you said you love me कुछ भी कहो दिल। बस एक बार आ जाओ। कल रात आठ बजे April twenty fourth eight P M आओ और आ, मेरी इस कहानी की एंडिंग लिख दो। यह है दिल्ली यूनिवर्सिटी का मिडनाइट रेडियो और आप सुन रहे हैं Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai. गुड नाइट दिल। I'll see you tomorrow.